हेलो एवरीवन, तो आज है 6 February और इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये हमारा सोशल मीडिया है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाके जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि यहाँ पे सेशन का पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड किया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं सेशन। उससे पहले जल्दी से एक बार इसे कमेंट सेशन में जय हिंद लिख दीजिए। तो आइए देखते हैं आज का वर्ड क्या रहने वाला है। अगर फर्स्ट वर्ड की बात करें तो फर्स्ट वर्ड है इनहेंसिंग। इनहेंसिंग यहाँ पे एक वर्ब है, तो वर्ड के साथ साथ हम देखेंगे कि ये कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है, ठीक है। तो इनहेंसिंग एक वर्ब हो गया। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है इंटेंसिफाई, इंटेंसिफाई, इंक्रीज और फर्दर इम्प्रूव द क्वालिटी, यानी कि किसी चीज़ के क्वालिटी में क्या करना, इम्प्रूव करना, माने उसको और अच्छा बनाना, ठीक है। वैल्यू और एक्सटेंट ऑफ, यानी किसी किसी चीज़ को क्या कर देना, इंटेंसिफाई कर देना, बड़ा कर देना, बढ़ा देना, या उसके क्वालिटी को और बेहतर कर देना, या उसके वैल्यू को, तो उसको इनहेंसिंग बोलते हैं, ठीक है। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, बढ़ाना। क्या हो जाएगा, बढ़ाना, यानी किसी चीज़ को बढ़ा देना, ठीक है। अगर इसके सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, तो इंटेंसिफाई हो जाएगा, मैग्नीफाई हो जाएगा, एम्पलीफाई हो जाएगा, इन्फ्लेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारे क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो वर्ड क्या होगा, इनहेंसिंग हो गया, जो एक वर्ब है, ये क्या है, एक वर्ब है। तो वर्ड के साथ साथ देखेंगे कि ये कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है, ठीक है। पार्ट्स ऑफ स्पीच भी हम लोग देखते चलेंगे क्योंकि बहुत सारे ऐसे एग्जाम है जिसमें डायरेक्टली क्वेश्चन बन जाते हैं कि पार्ट्स ऑफ स्पीच आइडेंटिफाई करने को दिया रहेगा, ठीक है। उसमें से मतलब ऑप्शन दे दिया रहेगा, जैसे यहाँ पे दिया गया, और बोल देगा कि पहचानिए कि इसमें से नाउन कौन सा है, एडजेक्टिव कौन सा है। तो वहाँ पे आपको मतलब ऐसे अभी से ही याद करेंगे तो आप आसानी से पहचान पाएंगे। और जहाँ भी मतलब सफिक्स के थ्रू पहचानना होता है वो भी आपको बता देते हैं। तो इंटेंसिफाई, मैग्नीफाई, एम्पलीफाई, इन्फ्लेट, इन सब का मतलब क्या होता है, इंक्रीज कर देना, ठीक है, इंक्रीज कर देना, बढ़ाना किसी चीज़ को, ठीक है। जैसे आप मैग्नीफाइंग ग्लास देखे होंगे जो इस तरह का होता है मैग्नीफाइंग ग्लास, ठीक है, इस तरह का मैग्नीफाइंग ग्लास देखे होंगे जिसका यूज हम लोग क्या करते हैं कि किसी को चीज़ को देखने के लिए जो बड़ा बड़ा कर दे, या फिर आप लोग माइक्रोस्कोप नाम सुने होंगे, ठीक है, माइक्रोस्कोप, तो वो क्या करता है, माइक्रोस्कोप भी तो क्या करता है, छोटे छोटे चीज़ को बड़ा करके दिखाता है। तो वो सब क्या कर रहा है, बड़ा कर रहा है, बढ़ा रहा है, तो इसलिए मैग्नीफाई भी क्या हो गया, इसका सिनोनिम्स हो गया। तो I hope आपको वर्ड समझ में आ गया होगा। तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट वर्ड क्या है। अगला वर्ड है रिजाइम। रिजाइम की बात करें तो एक नाउन है। रिजाइम यहाँ पे क्या है, एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है एक government, specially an authoritarian one. तो रिजाइम मतलब होता है सरकार, ठीक है, जो क्या है, जिसके पास अथॉरिटी हो, अधिकार हो, उसको बोलेंगे रिजाइम। उसको क्या बोलेंगे, रिजाइम। तो रिजाइम एक नाउन हो गया जिसका मीनिंग होता है कि ऐसा सरकार जिसके पास अधिकार है, अथॉरिटी है, यानी कि प्रशासन। तो हिंदी मीनिंग इसका क्या हो जाएगा, प्रशासन। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो रूल, राइन, डोमिनियन या फिर सोवेरिनिटी, ये सब क्या हो जाएंगे, तो इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो वर्ड क्या हो गया, रिजाइम हो गया, जो यहाँ पे क्या है, एक नाउन है जिसका मीनिंग क्या होता है, प्रशासन होता है। रूल, रिजाइम, डोमिनियन, सोवेरिनिटी, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो आई होप आपको वर्ड सब कुछ क्लियर हो रहा होगा। तो इसको नोट भी करते रहिएगा, अगर नोट नहीं कर रहे हैं तो वीडियो पॉज करके नोट करते रहिएगा, ठीक है। नोट करने से जल्दी से याद हो जाता है वर्ड और आपका कंसंट्रेशन भी बना रहता है। तो सेशन कैसा लग रहा है एक बार इसे कमेंट सेशन में जल्दी से बता दीजिए, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए। तो देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड क्या है, बर्डन। बर्डन की बात करें तो ये एक नाउन है। यहाँ पे ये क्या हो गया, एक नाउन हो गया जिसका मीनिंग होता है a load, typically a heavy one, यानी कि कोई लोड हो गया, भार जो काफ़ी ज़्यादा क्या हो, भारी हो, काफ़ी ज़्यादा भारी हो। हेवी मतलब क्या होता है, तो भारी होता है, ठीक है। क्या होता है, भारी होता है, ठीक है। जो लोड क्या हो, काफ़ी ज़्यादा भारी हो, उसको क्या बोलेंगे, बर्डन बोलेंगे, ठीक है। उसको क्या बोलेंगे, बर्डन बोलेंगे। तो बर्डन मतलब क्या हो गया, लोड जो क्या हो, हेवी हो, यानी कि बोझ बोल सकते हैं इसको, क्या बोल सकते हैं, बोझ बोल सकते हैं, ठीक है। तो अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, बोझ हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो इसका synonyms load, cargo, freight, weight, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं। तो ये सब वर्ड क्या हो गया, बर्डन हो गया, जो एक नाउन है। लोड, कार्गो, फ्राइट, वेट, ये सब क्या हो गया, इसके सिनोनिम्स हो गए। तो देखिए यहाँ पे आप पिक्चर को भी थोड़ा सा देखिएगा, क्योंकि पिक्चर यहाँ पे विजुअलाइजेशन का काम करता है। जो पिक्टोग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है ना, इससे चीज़ें जल्दी याद हो जाती है। इसलिए हम कोशिश करते हैं कि जो यहाँ वर्ड होता है उससे रिलेटेड यहाँ पे पिक्चर इंसर्ट कर दे, ताकि आप जल्दी से उस वर्ड को देख के समझ पाए और याद कर पाए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, सरचार्ज। सरचार्ज एक नाउन है। यहाँ पे सरचार्ज क्या है, एक नाउन है। देखिए सरचार्ज की बात करें तो जैसे आप फ्यूल वगैरह लेंगे कहीं, मतलब पेट्रोल पंप पे वगैरह पे, तो वो आप वहाँ पे जब जब कार्ड पेमेंट करते हैं, ठीक है, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड, तो आपको कुछ पैसे एक्स्ट्रे देने पड़ते हैं as a surcharge, fuel surcharge. तो सरचार्ज की बात करें तो ये यहाँ पे नाउन है, इसका मीनिंग होता है एडिशनल चार्ज और पेमेंट, यानी कि अगर आप पेमेंट कर रहे हैं तो जो एक्स्ट्रा चार्ज आपको देना पड़ रहा है उसको सरचार्ज बोला जाता है, ठीक है। इसका हिंदी मीनिंग अधिभार हो जाएगा, यानी कि जो जो एक्स्ट्रा एडिशनल हम लोग को चार्ज देना पड़ रहा है कि मतलब हम लोग कार्ड का फैसिलिटी यूज कर पाए, तो उस उसको क्या बोलते हैं, सरचार्ज बोलते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो एक्सपेंसेस, पेमेंट, सरटैक्स या फिर टैक्स, ये सब की क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। देखिए अगर आप अपने घर में कोई आपके घर में जो क्रेडिट कार्ड वगैरह यूज कर रहा होगा, ठीक है, क्रेडिट कार्ड, तो और वो कभी फ्यूल लिए होंगे क्रेडिट कार्ड के माध्यम से, तो ज़रूर उनको पता होगा कि सरचार्ज क्या होता है, ठीक है। उन मतलब कुछ एक्स्ट्रा पैसा लग जाते हैं, उनके अकाउंट से कट जाते हैं और वहाँ पे लिखा होता है सरचार्ज, मतलब फ्यूल सरचार्ज टैक्स, इस तरह का कुछ लिख के आता है, ठीक है। तो उसको ही सरचार्ज बोला जाता है, जो अधिक भार, जो एक्स्ट्रा आपको कुछ देना पड़े, ठीक है। तो एक्सपेंसेस, पेमेंट, सरटैक्स या फिर टैक्स, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड का क्या है, कॉन्सेशनल। कॉन्सेशनल की बात करें तो एक एडजेक्टिव है। ये क्या है, एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है offering at a better rate than usual, for example at a lower rate और tax of a higher rate of an allowance. मतलब किसी चीज़ को एक बेटर रेट पे ऑफर करना, ठीक है, उसको क्या करना, बेटर रेट पे ऑफर करना। जैसे मान लीजिए कि कोई किसी चीज़ का दाम ज़्यादा होता है, ठीक है, तो जब उसको ऑफर पे आप खुद कुछ जो ऑनलाइन खरीदते हैं ई कॉमर्स द्वारा, बहुत सारे साइट हो गया जैसे फ्लिपकार्ट, अमेजन, तो जो उसका यूजुअल प्राइस होता है कभी कभी उस पर आपको डिस्काउंट देखने को मिलता है। जब डील वगैरह चलता है, जैसे अमेजन डील हो गया, फ्लिपकार्ट धमाका, इस तरह का आता है, तो वहाँ पे आपको कोई चीज़ डिस्काउंट पे मिल जाता है, उसको ही कंसेशनल बोला जाता है, यानी कि रियायती इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो अरेंजमेंट, सेटलमेंट, डील या फिर अंडरस्टैंडिंग, ये सब क्या हो जाएंगे, तो इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो वर्ड क्या हो गया, कंसेशनल, जो एक एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव क्यों है, क्योंकि लास्ट में ए एल आया है, तो जब भी वर्ड में लास्ट के लास्ट में ए एल आए वो वर्ड क्या हो जाएगा, एडजेक्टिव हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ए एल एक एडजेक्टिव सफिक्स होता है। ये क्या होता है, एडजेक्टिव सफिक्स होता है, इसलिए क्या हो जाएगा, ये वर्ड एडजेक्टिव हो जाएगा। तो अरेंजमेंट, सेटलमेंट, डील, अंडरस्टैंडिंग, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो अब बात कर लेते हैं होमवर्क का। देखिए होमवर्क में आपको करना ये है कि जो भी यहाँ पे आप वर्ड सीख रहे हैं, ठीक है, जो वर्ड यहाँ पे कवर कराया जा रहा है, इससे आपको क्या करना है, एक सेंटेंस बनाना है, ठीक है, सेंटेंस बनाने का आदत डालिए, ठीक है। तो जब सेंटेंस आप बनाने लगेंगे किसी भी वर्ड से, तो वो वर्ड आपको हमेशा के लिए क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा, ठीक है, वो हमेशा के लिए याद हो जाएगा, आपको रट्टा नहीं मारना होगा, आप उसके उस वर्ड के बारे में सोचेंगे तभी तो सेंटेंस बना पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए आप कोशिश कीजिए सेंटेंस बनाने का, और आप अभी चाहें तो आपके पास टाइम है, इंटरनेट वगैरह का हेल्प लेके बना सकते हैं, क्योंकि जब अभी आप एग्जामिनेशन हॉल में नहीं बैठे हुए हैं, जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठ जाएंगे तो वहाँ तो कोई हेल्प नहीं करने वाला है, तो आप अभी से सीख लेंगे किस तरह का सेंटेंस बनता है वर्ड का यूज करके, तो उस टाइम आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा, वहाँ पे आप आसानी से बना पाएंगे, ठीक है। या, या फिर आप जैसे मान लीजिए कि इसका ज़्यादा हेल्प कहाँ पे है, जब एसएसबी इंटरव्यू देने जाते हैं आप, एनडीए, सीडीएस या कोई भी मतलब जो भी यूपीएससी का एग्जाम क्लियर होता है उसके बाद, तो वहाँ पे एक सेशन होता है वैट का। क्या होता है, वैट का, वर्ड एसोसिएशन टेस्ट इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं, word association test, word association test, ठीक है। इसमें होता यह है कि जो वर्ड आपको मतलब वहाँ पे आपको वर्ड दिया गया रहेगा, ठीक है, वर्ड में आपको उस वर्ड से क्या करना होगा, सेंटेंस का फॉर्मेशन करना होगा, वो भी जल्दी जल्दी। तो उम्मीद करते हैं कि आप सेंटेंस जरूर बनाएंगे, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट वर्ड क्या रहने वाला है। अगले वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है एम्ड। एम्ड की बात करें तो एक वर्ब है। एम्ड यहाँ पे क्या है, एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है पॉइंट और डायरेक्ट ए वेपन और कैमरा एट ए टारगेट। जैसे आप देखते होंगे मूवी वगैरह में जो शूटर होते हैं वो क्या करते हैं, एक मतलब कहीं भी एक बड़े बिल्डिंग पे चले जाते हैं और वहाँ से एम किए रहते हैं, टारगेट किए रहते हैं, इस तरह का प्लस का सीन दिखाता है उनके वो गन वगैरह में। तो मतलब किसी चीज़ को पॉइंट करना, ठीक है, टारगेट को या उसको डायरेक्ट करना, ठीक है, किसी वेपन या कैमरा द्वारा उस टारगेट को, तो उसको एंड बोला जाता है, यानी कि निशाना साधना बोल सकते हैं। एंड मतलब कहता है निशाना साधना, ठीक है। तो उद्देश्य भी इसका हो सकता है, मान लीजिए कि उद्देश्य क्या है कि मतलब किसी का पीछा करना था, आप उसके क्या करेंगे, उसको पॉइंट करेंगे कि वो किधर जा रहा है, ठीक है। तो एंड मतलब उद्देश्य भी हो सकता है या फिर लक्ष्य भी हो सकता है, ठीक है।
एम मतलब लक्ष्य होता है, ठीक है, और ये निशाना भी हो जाएगा, ठीक है, निशाना भी हो जाएगा, किसी चीज़ पे एम किए हुए है यानी कि निशाना बनाया हुआ है, ठीक है। तो सिनोनिम्स की बात करें इसका तो पॉइंट, डायरेक्ट, ट्रेन, साइट, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो देखिए पिक्चर, पिक्चर में मान लीजिए कि जो मतलब आर्चरी वगैरह होता है, जहाँ मतलब तीरंदाजी, तो यहाँ पे क्या होता है, निशाना साध, साधना होता है, तो वो एम किए रहता है। यहाँ पे जो भी मतलब प्लेयर होता है वो एम किए होता है यहाँ पे, उसका पूरा निशाना एकदम बीच सेंटर में होगा, तभी तो जो जितना मतलब सेंटर में मारता है उसको ज़्यादा पॉइंट्स मिलता है, ठीक है। तो एम मतलब उद्देश्य हो गया, इसका मीनिंग आपको समझ में आ गया। तो चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है रेक्टिफाइंग। रेक्टिफाइंग की बात करें तो एक वर्ब है, ये क्या है, एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है पुट राइट। क्या होता है, पुट राइट। अगर इसके हिंदी मीनिंग की बात करें तो सुधार हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सुधार, यानी कि किसी चीज़ को पुट राइट कर देना, सुधार कर देना। किसी चीज़ में कोई एरर आ रहा है, ठीक है, कोई एरर है तो उसको क्या कर देना, करेक्ट कर देना, ठीक है, करेक्ट कर देना, सुधार देना, तो उसको रेक्टिफाइंग बोलते हैं। रेक्टिफाई मतलब सुधार करना होता है। सिनोनिम्स की बात करें तो रिवाइज, रिमेडी, रिपेयर या फिर फिक्स। तो कोई भी प्रॉब्लम जो होता है उसको हम लोग फिक्स कराते हैं, या फिर मान लीजिए कि कोई चीज़ हमारा जो भी इक्विपमेंट हो गया या फिर बाइक वगैरह हो गया तो रिपेयर कराने जाते हैं, यानी कि उसमें सुधार कराते हैं जब कोई प्रॉब्लम आती है। रेमेडी, रिवाइज, ये सब क्या हो गया, इसके सिनोनिम्स हो गए। तो जो मैकेनिक्स होते हैं वो क्या करते हैं, हमारे जो भी प्रॉब्लम आता है उसको क्या करते हैं, रेक्टिफाइंग करते हैं। तो यहाँ पे पिक्चर में भी देख सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, इनकरेजिंग। इनकरेजिंग की बात करें तो ये यहाँ पे एडजेक्टिव हो गया, इसका मीनिंग होता है गिविंग समवन सपोर्ट और कॉन्फिडेंस। सपोर्टिव यानी कि किसी को क्या करना, सपोर्ट देना, ठीक है, सपोर्ट देना, किसी को सहारा देना, ठीक है। सपोर्ट मतलब क्या होता है, सहारा देना, या उसको उस या उसको भरोसा देना, ठीक है, उसको भरोसा दिलाना कि भाई तुम कर सकता है, तुम इसके लायक है, ठीक है, तुम मतलब उसके एबल हो, तुम कर सकते हो, तभी वो बंदा कुछ कर पाएगा। नहीं तो कभी-कभी क्या होता है कि जैसे हम कुछ एग्जाम देने ही जा रहे हैं तो पहले से ही डिमोटिवेट फील करते हैं, या तो कोई हमारा दोस्त मिल जाता है, बोलता है भाई तू तो बहुत ज़्यादा पढ़ा है, तुम आराम से कर सकता है, तो थोड़ा सा अंदर से पॉजिटिव फीलिंग आता है, ठीक है, तो उसको इनकरेजिंग बोला जाता है, यानी किसी को ढाढ़स ढाढ़स बढ़ाना, इनकरेज करना, यानी कि उत्साहजनक, इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा, उत्साहजनक, किसी को उत्साहित कर देना। सिनोनिम्स की बात करें तो hearten, cheer, uplift, inspire, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे यहाँ पे लिखा क्या हुआ है, यस you can, यानी कि आप कर सकते हैं, ठीक है। तो वर्ड क्या हो गया, इनकरेजिंग, जो क्या है एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग क्या होता है, उत्साहजनक। Hearten, cheer, uplift, inspire, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। नेक्स्ट वर्ड है एग्जेम्पशन। एग्जेम्पशन की बात करें तो ये एक नाउन है, ठीक है, ये यहाँ पे क्या है, एक नाउन है। तो आइए यहाँ पे एक चीज़ आपको नोट करना है कि आई ओ एन क्या होता है, एक नाउन सफिक्स होता है, ठीक है, आई ओ एन एक नाउन सफिक्स होता है। तो जब भी आपको किसी भी वर्ड के लास्ट में आई ओ एन दिखे तो वो वर्ड क्या हो जाएगा, नाउन हो जाएगा, ठीक है। तो एग्जाम्पशन आपको यहाँ से नोट कर लेना है, जो, जो क्या है एक नाउन है, ठीक है, ये क्या है, एक नाउन है। इसका मीनिंग होता है द एक्शन ऑफ फ्रीइंग और state of being free from an obligation और लिएबिलिटी इम्पोज ऑन अदर। तो एग्जाम्पशन मतलब होता है किसी को फ्री कर देना, आज़ाद कर देना किसी चीज़ से, ऐसी अवस्था में जिसमें वो क्या हो, मतलब कि कैद में हो या फिर उस पर कोई एब्लिगेशन या कोई भी मतलब किसी तरह का आरोप लगाया गया, उससे उसको मुक्त कर देना, उसको एग्जाम्पशन बोला जाता है।
तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, छूट हो जाएगा, या किसी को छूट दे देना। जैसे मान लीजिए कि बहुत सारा आप पे जीएसटी का टैक्स लग रहा है, ठीक है, आप कोई बिजनेस कर रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा जीएसटी देना पड़ रहा है, ठीक है। तो जब कभी कभी मान लीजिए कि सरकार क्या की कि जीएसटी फ्री कर दी, इसको फिर क्या कर दी कि फ्री कर दी कि अब जीएसटी आपको नहीं देना पड़ेगा, तो आपको क्या होगा कि वो छूट मिल गया, ठीक है, आपको अब आपका जो अर्निंग है वो क्या हो जाएगा, बूस्ट हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स इम्यूनिटी, एग्जेप्शन, डिस्पेंसेशन या फिर इंडेमनिटी, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे मान लीजिए कि किसी तरह का आपके ऊपर टैक्स लग रहा है, कोई मतलब टैक्स आपको देना पड़ रहा है, ठीक है, कोई टैक्स, तो जब सरकार क्या की कि उस टैक्स में थोड़ा सा डिक्रीमेंट कर दी, यानी कि उसको घटा दी, टैक्स को क्या कर दी, डिक्रीज कर दी, तो उससे क्या होगा कि आपको कुछ छूट मिल जाएगा। जैसे हम लोग कोई शॉपिंग वगैरह करते हैं तो उस पर लिखा रहता है ना कि, उम, 50% डिस्काउंट, 60% डिस्काउंट, तो वहाँ पे क्या हो रहा है, एग्जाम्पशन मिल रहा है, यानी कि छूट मिल रहा है। तो I hope आपको एग्जाम्पशन वर्ड समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वर्ड है स्पेसिफाइड। स्पेसिफाइड की बात करें तो ये यहाँ पे क्या हो गया, एक वर्ब हो गया जिसका मीनिंग होता है आइडेंटिफाई क्लियरली एंड डेफिनेटली, मतलब किसी चीज़ को प्रत्यक्ष रूप से क्या करना, आइडेंटिफाई करना, यानी कि पहचान करना, क्या करना, पहचान करना, ठीक है, पहचान करना किसी चीज़ को, आइडेंटिफाई करना। तो स्पेसिफाइड एक वर्ब हो गया जिसका मीनिंग होता है कि सा-, साफ-साफ किसी को पहचानना, यानी कि निर्दिष्ट दृष्टि, इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो स्टेट, नेम, आइडेंटिफाई या फिर डिफाइन, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं कि इनको, इस बंदे को ये क्या कर रहा है, इसको चश्मा हटा के देख रहा है, पहचानने की कोशिश कर रहा है कि आखिर ये बंदा है कौन, ठीक है। तो वर्ड क्या है, स्पेसिफाइड, जिसका मीनिंग होता है निर्दिष्ट, और इसके सिनोनिम्स की बात करें तो स्टेट, नेम, आइडेंटिफाई और डिफाइन, ये सब क्या हो जाएंगे, तो इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में कर, कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।